हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sonia goyal और ekunji चैनल पर आपका स्वागत करती हूं। हर फीमेल से जुड़ी एक खास समस्या के बारे में आज हम बात करेंगे और उसको दूर करने के लिए मेरा अपना आजमाया हुआ नुस्खा भी आपके साथ शेयर करूंगी। बेहद ही फायदेमंद है। अगर आप इसे बताए गए तरीके से अपना लेते हैं तो जिनको भी माहवारी की समस्या होती है, जैसे किसी किसी को 10 दिन में, 15 दिन में माहवारी आ जाती है, या फिर कुछ लेडीज को बहुत देर देर से माहवारी आती है, डेढ़ दो महीने में एक बार आती है, कुछ को केवल थोड़ा सा स्पॉट ही आता है, खुलकर माहवारी नहीं आती, वह महिलाओं में हार्मोन प्रॉब्लम के कारण भी होता है, शरीर की गर्मी के कारण भी होता है, और भी बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो उसके लिए आपको नुस्खा बता रही हूँ। जिनको बहुत ज्यादा ये समस्या हो रही है जल्दी जल्दी पीरियड आ जाने की, जब कभी भी कुछ गर्म तासीर का खाने में आ जाता है तो वो गर्मी हमें बहुत दिनों तक सताती है दोस्तों। अगर किसी को बहुत ही ज्यादा दिक्कत है या फिर बहुत पुरानी दिक्कत है तो उनको भी इस नुस्खे से फायदा होगा, और जिनको अभी शुरुआत है, कुछ टाइम हुआ है ऐसी समस्या शुरू हुए, तो उनको भी इस नुस्खे से बेहद फायदा मिलेगा। ये प्रॉब्लम एकदम ठीक हो जाएगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक बार में आप इस नुस्खे को महीने भर के लिए बनाकर आप इसका इस्तेमाल करेंगे। अगर ये समस्या जड़ से खत्म करनी है तो एक महीना लगातार इस नुस्खे को लेना ही चाहिए, क्योंकि एक दो दिन में यह समस्या जो है हल नहीं होती है। तो आप यहाँ पर सौंफ ले लें। आपको मैं सजेस्ट करूंगी आप शुरुआत में ढाई सौ ढाई सौ ग्राम चीजें लेकर इसको बनाकर तैयार करें। तो यहाँ पर आपको ढाई सौ ग्राम सौंफ ले लेनी है। सौंफ आपको बड़ी लेनी है, इसको कुछ लोग मोटी सौंफ भी बोलते हैं, जिसको अचार वगैरह में इस्तेमाल करते हैं, वो सौंफ आपको लेनी है। और इसके साथ में आपको लेना है यहाँ पर ढाई सौ ग्राम ही मिश्री, सीता मिश्री लेनी है। आपके यहाँ इसको किस नाम से जाना जाता है प्लीज कमेंट करके बताना, ताकि सभी को इसके बारे में और ज्यादा जानकारी हो जाए। तो ये चीजें जो हैं हमें दोनों ही बराबर मात्रा में लेनी है। आप चाहेंगे इसके बदले चीनी लेना तो वो जो है नुस्खे में काम नहीं करेगी, आपको मिश्री ही लेनी होगी। जो सीता मिश्री धागे वाली आती है उसी का इस नुस्खे के लिए इस्तेमाल करना, यही इसमें फायदा देती है। अब इसके साथ में तीसरी और सबसे जरूरी चीज हमें लेनी है साबुत धनिया, यानी कि जो धनिया के बीज होते हैं ये लेने हैं। ये बेहद ही फायदेमंद है इस समस्या के लिए। धनिया जो होता है ना, इसकी तासीर भी ठंडी होती है, सौंफ की तासीर भी ठंडी होती है और धागे वाली मिश्री की तासीर भी ठंडी होती है। तो अब आप 250 ग्राम सौंफ और 250 ग्राम मिश्री के साथ में आपको 100 ग्राम धनिया लेना है। बस यही इसका मेजरमेंट है। ज्यादा बनाना हो तो इसी रेशो में सभी चीजें ज्यादा ले लेंगे। इसी तरीके से आपको ये सामग्री ले लेनी है। एक बार बनाकर खा लेंगे तो उसके बाद में आप दोबारा बना सकते हो, लेकिन आपको एक महीना तो इसको लेना ही होगा। उसके बाद में अगर आपकी समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है तो आप इसे बंद कर दें। लेकिन किसी किसी को थोड़ी पुरानी समस्या होती है और किसी किसी को टाइम भी थोड़ा लग सकता है इस तकलीफ को जड़ से खत्म करने में, तो इसे दोबारा बना लें। ये आपको कोई नुकसान नहीं करती है, हर तरह से फायदा देती है। इस बीमारी की समस्या का निवारण करने के साथ साथ दोस्तों ये आपको और भी बहुत सारे फायदे देगी।
तो इन सभी चीजों को आपको क्या करना है, ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेना है। पीसने से पहले मिश्री को आप छोटे टुकड़ों में तोड़ लें, उसके बाद में ही पीसें, नहीं तो आपका जार खराब हो जाएगा। बस अब इनको बारी-बारी से पीस लें। एक बार सौंफ पीस लें, फिर धनिया पीस लें, उसके बाद में मिश्री पीस लें और सभी चीजों को एक साथ मिलाकर आप तैयार कर लें। ये बुजुर्गों का बताया हुआ नुस्खा है, इसलिए आप इसको बिंदास अपना सकते हो। आपको इससे 100% फायदा मिलता है। अगर परिवार में किसी को यह समस्या है तो जरूर अपना कर देखना। अब इन सारी चीजों को पीसने के बाद में मैंने यहाँ पर इनको इस तरीके से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद में ये देखिए, ये पाउडर बनकर तैयार हो गया है। अब आपको इस पाउडर को छानने की जरूरत नहीं है। अगर इसमें छोटे-छोटे से सौंफ या धनिया के दाने रह जाते हैं तो भी कोई बात नहीं है, आप इसे थोड़ा सा चबाकर भी खा सकते हो। अब आपको इसका सेवन किस तरीके से करना है, आपको लेना है दिन में 2 चम्मच। एक साथ आप 2 चम्मच नहीं खाएं। 1 चम्मच जैसे आप सुबह खा लेंगे फाँक कर, और फिर 1 चम्मच आप इसे शाम को खा लेंगे फाँक कर। बस इसी तरीके से आपको एक एक चम्मच दोनों टाइम ये ले लेना है। आप चाहें तो इसके ऊपर दूध ले सकते हो नॉर्मल टेम्परेचर का, और आप चाहें तो पानी से भी इसे ले सकते हो। ये आपके पेट में इतनी ज्यादा ठंडक देगा और माहवारी की जिस समस्या से आप जूझ रहे हैं ना, वह आपकी ठीक होती चली जाएगी। तो ये था हमारा आज का अनियमित माहवारी और उससे होने वाली परेशानियों के लिए बेहद ही रामबाण नुस्खा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कीजिए। आपसे अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी।